अध्यक मौदय अध्यक मौदय मैं आपको हिर्दे से धन्वाद देना चाहता हूँ सबसे पहले मैं मानिय मंत्री मौदय जी मैं आपको सिक्षक जो सरकारी स्कूल में सिक्षक हैं उनमें और प्राइबेट स्कूल में सिक्षक हैं उनकी दोनों की गुनवत्ता आप से मेरा जामनेशन या उसकी ट्रेनिंग प्रियेट को आप नहीं लेंगे तो सरकारी स्कूल के जो बच्चे हैं वो बहतर भविस उनकी सुरक्षित नहीं होगी दो तिसी चीज जितना सरकारी स्कूल में और कॉलेजेज में बच्चे हैं 400 800 400 700 क्लास इतने कम हैं 8 क्लास है 9 रूम है 8 र समय स्कूल डोले बना हुआ बानी कहीं हवी सरकारी स्कूल में सधीय आप उसक वार मेंबर परलेमेंट ओना जी जी कहना यह है कि जो बिहार या देश की जो सरकारी इस्थिती है आप भी आप सबसे जादे बिहार कोटा में बिहार जाते हैं परने के लिए आपको पता है द्यक्मोंद है और कोटा में अगले साल लगबग 600-700 बचे किस तरह डिप्रेस के चलते हाथ मत्या किये हैं आप से कोई से चुपी नहीं है और आप वहां गार्डन बनके हैं हमने कई बार सारे सलस्ताओं के चेर्मेंट से मैंने बात्चित किये डिप्रेस में चले जाते हैं मेरा संबिशन इस बात को ले करके है कि बिहार के बटवारे के बार ना तो एक नेतर हाट खुली ना तो सैनी की स्कूल खुला ना ही केंद्रिया पिस्विद्याले को तबज्व मिली ना जमीन मिली ना नमोदे पिद्याले पर फोकस किया गया ना सेंट्रल स्कूल पर फोकस किया गया ना पंचायत में कस्तुर्वा गांधी पर फोकस किया गया बच्ची के लिए कोई सुपडा नहीं हम लोगों केंद्रिया विस्विद्याले का मंग किया था पट्टा इंवर्शिटी को ले की एक केंद्रिया विस्विद्याले भारत सरकार के द्वारा मोतिहारी में खुली जिसका इतना अनाईती का शिक्चा मंत्री में होद है मैं चाहूंगा कि हर परस्थिति में वहां जो बिस्विध्यारे के भिस्य है उनकी पूरी कदाचार की जार्च जो मुतियारी है उस पर और पटना केंद्रिये बिस्विध्यारे को बनाने का मेरा आप से आग रहा हुद एक पूर्णिया में पुर्णिया कोशी सिमान्चल का पूरा दूसरा उपराज है मैं पॉइंट पर दूसरी उपराजदानी है मैं दो मिनट भी खतम कर दूगा जेक लोड़े धोरस दूसरी उपराजदानी है क्या आप केंड्रिय पिस्पीडियाल बनाने के लिए पुर्णिया कॉलेज को आप देखे हुए है दूसरा चीज है डियलेड और बीएड लगभग सरकारी कॉलेज में डियलेड और बीएड को आपको खोलना चाहिए क्योंकि शिक्षक को बढ़ाने की जोरत है उसमें हम कस्वा में और जगह चाहते हैं इंटर कॉलेज को हम चाहते हैं रुपोली और साथ साथ हम चाहते हैं कोड़ा इंटर कॉलेज हमारे चेत में सबसे ज़्यादे कम है उसमें हम आगे आप स्याग रख करेंगे आंगन बारी पर आप स्याग रही है कि आंगन भारी के बारे में एक सोच बन गई है कि आँ अत्यान पिछड़ा डली तादी बासी खिचरी खाएंगे आगे वो चले जाएंगे आगन भारी की सेविका ना तो उसका क्वालिटी है ना कोई क्वाइंटीटी है ना उनकी तंखा बरती है और ना ही बच्चों को आने का कोई सुविड़ा है मेरा आगरा इतना है आपसे कि जो बच्चे जाएं जो कॉलेज इसके बच्चे हैं लगभग कोचिंग के लिए बाहर जाते हैं क्लास से बच्चे चले जाते हैं स्कूल के बच्चे खिजरी खाने के बाद 80% चले जाते हैं, वो नहीं पढ़ते हैं, कॉलेज के बच्चे नहीं पढ़ते हैं, वो कोचिंग में चले जाते हैं, यह जैसे DPS है, DPS, DPS पर हाई कोट ने कहा है, माँ लास कर रहा हूं, बहुत ज्यादे लेता है, उसको रोग दिप्ज के जो संसफ़ापक है वो लगातार गड़त कर रहे जी से रही जगातार होता है एक से के बाद उसके जो रीजल्ट वो तीन मेना चार मेहना बाद क्यों इससे बच्चे के भी दर है कि हमारी हेला फेरी होति है है मैं चाहता हूँ जिसका फॉर्म भड़ा जाए बच्चे का UPSC, BPSC, SSC या कोई भी SCS competition में उसका exam हो और 15 दिनों के अंदर उसका result निकाला जाए result निकाल कर उसकी जुआनी की वेवस्ता की जाए तभी अन्नाता